नमस्कार दोस्तों स्वागात आप सबों का, आज हम लोग देखने जा रहे हैं अनुपात का पाट टू, दोस्तों इससे पहले हम लोग पाट वन कंप्रिट कर चुके, जिसमें कि यह अनुपात का कोंड़ेट और अनुपात से जुड़ेगे बेसिक कोश्टन, देखिए पहला question आपका SSC MTS का 19 का है दोस्तों अभी आपका SSC MTS का बहाली भी आया हुआ है जिसमें की constable का put दिया गया है आप में से कई लोग इस form को भरे होंगे तो जो लोग इस form को नहीं भरें दोस्तों जल्दी से भर लिजिए कोई की बहुत अच्छा seat दिया गया है और आए देखिए हम लोग कई सारे questions MTS का और LDC जिसको आप CHSL कहते हैं उसका हम लोग question करने जा रहे है पहला question कहता है कि यदि X Y Z का नूपाथ 5 नूपाथ 3 नूपाथ 4 नूपाथ 5 है और X प्लस Y प्लस Z का मान 96 96 है तो Z का मान क्या होगा तो दोस्तों ऐसे सवालों में आप बहुत से कम समय में भी question को solve कर सकते हैं देखिए अगर कोई समान भी दैर्थी होगा तो इस question में X मान लेगा लेकिए आपको जो हम टेक्णी बता रहे हैं इसमें ना कुछ मानना है और ना ही solution करना है डाड आपका उतरा जाएगा देखिए X का अनुपाति मान 3 है Y का 4 है और Z का 5 है और हमको सब को जोड़ के बोला दोस्तों कितना है 96 है इसका मतलब कि अगर हम इसको solve करेंगे X मान करके तो भी एक process होगा वहां से X का मान निकलेगा तब आप यहां पर Z का मान निकाल सकते है तो अगर हमको Z का मान पूछा दोस्तों तो Z का मान कितना हिस्सा बताइए दोस्तों कितना हिस्सा है 5 हिस्सा है इसका मतलब कि आपका Z का जो answer आएगा जड़ का जो मान आएगा वो 5 से कटने वाला होगा वो एक ही है वो है 40 जान दीजेगा यह option तो हम घर से उठा के लाए नहीं है आप चाहें तो question check कर सकते MTS का उनीज का इस प्रकार से option दिया गया था ताकि exam में student को कम से कम टाइम लगे अब जिसके अंदर में competitive approach नहीं है आप सो सकते हैं कि उसमें क्या करेगा देखिए 3X प्लस 4X प्लस 5X सबको जोड़ने तो सबको जोड़ने कितनारा 96 सबको जोड़िए 5 4 9 3 12 12 X का मान 96 यहां से 12 से काटोगे X का मान 8 आएगा तब यह Z का मान 5X है और 5X का मान 240 लेकर के आएगे तो क्या यह competition में टिकने वाला approach है बिल्कुल भी नहीं आप इस approach से comparison में नहीं टिक पाऊगे तो आप परियास करिए कि जो concept हम बता रहे हैं उससे आप question को लगाने का कोशिज करिए आगे बढ़ते हैं अगले question में आप दोस्तों अगला question देखिए यह भी आपका SSE MTS का 19 का question है तो आज का जो वीडियो दोस् कर रहे हैं तो आपको इस वीडियो से काफी फैदा होगा आप question देखिए कहता है x y z का मान दिया है एक अनुपाद 2 नुपाद 3 x square y square z square मान 24 तो x plus y plus z का मान कितना होगा सबसे पहले हम दो देखते हैं कि क्या technique से question को solve किया जा सकता है देखिए हमको x plus y plus z का मान पुछा गय भाग मान के चलेंगे तो x का 1 y का 2 और z का 3 कुल मिलाकर 3 2 5 और एक 6 इसका मत्तब कि हमको 6 भाग का मान निकालना है अब देखिए 6 से कटने वाला 48 भी है 36 भी है 42 भी है 24 भी है तो यह सवाल उस तरह से question स्थल्ब नहीं होगा अब यहां पे आपको थोड़ा सा fast calculation करना होगा देखिए पहला काता 1x अगर मान 1x मानते हैं तो 1x का स्कार कितना हो जागा we हाई का मान 2 है तो 2x माने है तो y सक्था कितन सोंहां बहुत हो यह उसको सब्सक्राइब को एक बार काटेंगे तो दोस्तों बचेगा आठ आठ और चार तो चोगदा च्वारासी यानि एक स्क्वेर का मान आपका जागा चार अगर एक चार आया तो आपको 6X का मान निकालना है तो 6 इंटू 4 बराबर 24 आपका डिनम्मर अंसर है तो कभी कभी क्या होगा कि कुछ सवालों में डायट आपको कॉंसेट काम नहीं करेगा और अगर डायट काम नहीं करेगा तो भी आप इस कोस्तन को सॉल्फ कर सकते हैं ठीक है दोस्त तो बहुत तरह से आप पढ़े होंगे लेकिन यह जो तरीका है इससे आपका एक्जाम बहुत आसान हो जाता है कहता है और देखिए X-Y का मान दिया हुआ हूँ तो X का मान दोस्थों कैसे निकालते हैं इन दोनों को जोड़देना 52 जोड 20 72 को आधा किरना है 365 अब 약 का मान disciples कैसे निकलेगा 52 में 20 को गटा देना 32 32 में अगर हम हाप करेंगे तो 16 मिलेगा तो 36 और 16 का अनुपात निकालना क्योंकि X अनुपात Y निकालना है आप अगर इसको काटते हैं 4 से सोरी 6 से 6 सो नहीं कटेगा चार से काटोगे तो 9.36 और 4 गुने 4 यानि आपका इसका भी आंसर आपसर नमर डी है 9.45 अब दोस्तों अगला कोशन देखिए ये भी आपका SSE MTS का 2019 का सवाल है सवाल कहता है कि X प्लस Y प्लस Z का मान 360 दिया गया है X Y Z अनुपात का मान 4 अनुपात 3 अनुपात 2 दिया गया है तो X सोरी Y प्लस Z मैनस X का मान निकालना है Y प्लस Z मैनस X तो सबसे पर देखिए क्या करेंगे बिना solution का फिर ट्राय कर लेंगे Y प्लस Z Y का मान दोस्तों 3 और Z का मान किता दोस्तों 2 तो Y प्लस Z मैनस 3 प्लस 2 पांच और उसमें X घटाना मैने 4 तो X 4 घटा देंगे तो मान हमारा किता निकालना होगा एक भाग का मान निकालना है तो भई एक से तो सब कट जाएगा एक से सब कट जाएगा तब अब थ्रस हमको काम करना होगा कि इससे हमको पहले ये मान निकालना होगा कि एक भाग का मान कितना होता हुआ ही हमारा उत्तर आ जाएगा देखे चार और तीन साथ दो नो नो भाग का मान कितना पता यह 360 क्योंकि तीनों को जोड़ने पर कितना बोल रहा 360 जब आप 9 से काड़ते हैं तो आपका मान दोस्तों कितना रहा है 40 option number C आपका उत्तर है को दिकत नहीं है ठीक है आएगे बढ़ते हैं अगले question में देखिए दोस्तों अगला question भी है 2019 का लेकिन अब यह सवाल आपका CHSL का है यह सवाल क्या किया गया है जो अभी आप MTA से question कुछे पहले बनाये थे वही सवाल है लेकिन इसको सब्द में लिख दिया है word में लिखा गया है ताकि आप खाली डावर्ड हो सके question कहता है कि दो संख्याओं का योग और अंतरक्रमसा 27 और 3 है तो दो संख्याओं का अनुपात क्या होगा अगर हम दो संख्याओं का योग A पलस B 27 और A मैनस B 3 हगर ले रहे हैं तो अब आपको याद आ गया होगा टेखनीक क्या है कि A और B कैसे निकाला जाए देखिए जब A निकालना होगा तो इन दोनों को जोड़ेंगे 27,3,30 का आधा करेंगे 15 और B का मान निकालना 27 में 3 घटाएंगे 24 में 2 से भाग करेंगे 12 यानि आपका जो अनुपात होगा वो 15 अनुपात 12 होगा यहां से काटने पर 5 अनुपात 4 हो जागा 3 से काट दिये तो हमारा उत्तर हो जागा C नमर, option C 504 क्या लग रहा कि अनुपात अगर इस तरह से बनाया जाए तो बहुत आसानी से कोसर बन सकता और आप एक चीज़ गौर कर रहे है कि इतना आसान कोसर एक्जाम में वो भी latest exam में दे रहा इसका मतलब है कि examiner आपसे बहुत talent नहीं धुन रहा है आपका talent वो चेक नहीं कर रहा आपका concept चेक कर रहा कि आप कितने आसानी से questions को कम time में deal कर सकते हैं आए बढ़ते हैं अगले question में फिर दोस्तों अगला question देखिए आपका MTS का मिल गया और इस सवाल को भी कोसिस करेंगे कि बस एक दो step में खतम कर दें कुछ second में खतम कर दें को ऐसा है कि तीन कक्षाओं में विद्यार्थियों का अनुपाद 3, 5, 4, 5, 5 है मान लेते हैं कि 3 कक्षा ABC है और अनुपाद 3, 5, 4, 5 है पर ते कक्षा में 20-6 बढ़ात दिये जाते हैं तो अनुपात बढ़कर के 4-5-6 हो जाता है तो 3 कक्षाओं को मिलाकर उनमें च्छातरों की आरंबीक संक्या क्या है तो जब विद्यार्ती 20-20 बढ़ादा जाता है सबकलास में तो अनुपाद दोस्तों कितना हो रहा है चार अनुपाद 5 अनुपाद 6 हो राग है मेरा कैना पहले काक्ष्छा में कितना stories तो देखिए की तीनों का छाथर कितना था फूल मुझा करके तो तीनों का छाथर का अनुपातिक मान को जोड़ लीजिए आपका देखे मान आजाएगा तो कितना पांच जैर नो तीन बारा और बारा से कटने माण देखिए आपको एक तो दीखना धूसे चालीस इसको चछेक करते हैं 12 दुना 24 छे और यह भी 300 भी कट जाएगा 12 से यह कटेगा 12 से यह नहीं कटेगा 12 से यह नहीं कटेगा यानि यह दोनों आपका मान हो सकता है ठीक है यह भी कट रहा है 12 से यह भी कट रहा है 12 से तो ऐसे सिती में आप आपको थोड़ा सा काम करना चाहिए कि भाई हमको इसमें देखिए आप इस सवाल में क्या कर सकते हैं कि बही तो इस सवाल में आप ये भी कर सकते हैं कि तीन अनुपाथ चार अनुपाथ पांच जो दिया गया है और बाद में चार अनुपाथ पांच अनुपाथ छे जो हो गया है किसी भी दो अनुपाथ से आप काम कर लिजिए ये दोनोंएक हिस्सा बढ़ गया है येग भाग बढ़ा है और कि यह 53 गए तो एक बहुत का मान कितना आरा 20 अगर एक हमान 20 तो सकते हैं कि इसमें कितना होगा, 60 होगा, 14 5 में कितना होगा, ठीक है अब इन तीनों को आप जोड लेज़े定 कितना होगा, 24 होगा, एक तो ये आप ये भी कर सकते हों कोई बड़ी बात नहीं है तो आप questions को deal करना सीखो समय बचाना सीखो ताकि आपके एक्जाम में अनुपाल सा chapter आपको समय खाके नहीं निकल जाए आए बढ़ते हैं अगले question में आप देखिए यह जो सवाल है आपका यह SSC 10 प्लस 2 यानि जिसको आप CH SL कहते हो जिसका एक्जाम वे मई में होने जा रहा है ठीक है समाने बासा में आप लोग LDC को बोलते रहते हैं तो कहता है कि स्कूल में लड़कों और लड़कियों यानि boys और girls का जो अनुपाद दिया है वो 3 अनुपाद 2 दिया है यदि 6 लड़किया और आ जाए तो लड़का नहीं बढ़ रहा जान दिजेगा लड़की छेटों बढ़ जा रही है लेकिन लड़का नहीं बढ़ रहा है तो ऐसी सिती में क्या करना होगा लड़के के अनुपातिक मान को बराबर करना होगा तो बराबर कैसे होगा आप देखिए यहां पर 3 और 2 है और यहां पर 6 और 5 है अगर हम इस पूरे अनुपात को 2 से गुना कर दें तो यह छे अनुपात 4 हो जाएगा और पुराना अनुपात अब खतम हो जाएगा तो आप देखिए और बॉइस देखिए बराबर हो गया खतम गर्ल देखिए चार से कितना दोस्तों हो रहा है पांच चार से पांच हो रहा मतलब कि एक भाग बढ़ जा रहा है और एक भाग इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि छे लड़की बढ़ जा रही है त तो एक भाग का मान 6 तो क्या पूछा लड़कों की संक्या कितनी है तो लड़कों की संक्या दोस्तों एक भाग का मान 6 तो 6 भाग का मान 36 36 लड़का है ऑप्सन नमबर भी यह होता टेक्निक बनाने का सवाल ठीक है आप बस दोस्तों लाइक सेर करते रहें और अपने दोस्तों तक भी यह सब क्लासिस को पहुचाएं ताकि वो लोग भी इसे टेक्निक का हेल्प ले सके क्योंकि अभी सामने आपका एक्जाम है और य इन वाला जो अनुपात होता है उसको किस प्रकार से समान तरीके से सिंपल करके सॉल्प करेंगे दोस्तों क्वेस्टन कहता है यदि 117 को एक बटा दो अनुपात दो बटा तीन नुपात चार बटे पांच के नुपात में तीन भाग में बाटा जाए तो दूसरा भाग क्य सबसे पहले से सवालों में आप क्या करेंगे कि जो आपको आनुपाति मान्दिया गया है Państwo सबसे पहले इसका आप सिंपलिकेसं करेंगे समान सास्तर से लेकि आए इसको तो और ले 5 उस यसतेम को अभास संख्यां अबर से आख क्या मोलते हैं अबहां संख्याह本 के LCEM उनके गुना करने पर मिलता है तो दो तीन और पांच का LCM उसको गुना करने पर मिलेगा इसका बन्दा पांच तिया पंदरा गुने दो तीस अगर तीस LCM है तो इसको तीस से गुना करिए इसको भी तीस से गुना करिए और चार बटे पांच को भी तीस से गुना करिए अब जो आ है कि दूसरा बला जो हिस्सा है यह को सब को जड़े कितना वासqu Flick i4-85 किफ 45 उननुसर्ट सरी उन्चास और 169 तो उनसर्ट भाग का मान दोस्तों 1777 तिन वला कितना बाटना है 177 क्या ये कटेगा ये तीन बार में पूरा पूरी कट जाएगा एक सब्सक्राइब नौ तेस्टाइस पाइटेपनरा और दो शतरह तो एक भाग का मान कितना दूस्तों आ करना था जब आप अनुपात निकाल लिए कि 15 20 और 24 होगा हमसे पूछरा की दूसरा बैक्ती या दूसरा भाग क्या होगा दूसरा भाग आप निकाल लिए कि 20 हिस्सा होगा और दोस्तों इसमें से 20 से कटने वाला एक ही भाग है एक ही मान है वह साथ तो बताव यहां के बाद केलकुलेशन करना मुर्खता है कि नहीं तो आप जो है गधे घोडे के जो दोस्तों आप जानवरों की भाती जूँट में तम सिफ चलिए नहीं आप जो है आँखों पट्टी बांद के नहीं पढ़िए आप समझे कि देखिए आपका ओप्सन किस हिसाब से आपका क्वेस् एड उत्तर लगत तक आपको पहुचा सकता है ठीके दोस्तों आइए बढ़ते अगला कुस्तन में अगला कुस्तों देखिए आपका SSC से दिया हुआ है और ऐसा नहीं कि सीजियल में है तो किसी और में नहीं आ सकता यह को स्बाइब का एंटी पीसी में विया सकता है SSC में किसनदीं दली आ सकता है कि ABC के बीच 5-6 किनूपात विवाइब यह कोई रहति कोई पाटना है एको चारभाएर मिले हो तो कूल चांटाशी कितनी थी देखिये 5-6 और 9 यह तो आदमी का हिस्सा औरおお एक का हिस्सा कितना एह 450 तो एक का हिस्सा है 450 तो अगर यदि हम एक का हिस्सा पांच लिख रहे हैं बी का छे और सी का नौ तोपांच हिस्सा का मान दूस्तों कितना होगी 450 5 से काइंगे 90 5 से काते 90 हो गया मतलsm zoo कि एक भाग यानि एक हिस्सा का मान नब्वे है आपसे क्या पूछा कूल धनरासी कितनी थी तो कूल जोड़िए 9-6-15 और बीस बीस हिस्ता था, एक हिस्सा का मान नब्वे, बीस हिस्सा का मान 18 साँ अटा कोश्टन, कुछ भी नहीं है इसा कोश्टन, तो यह सब सब जाए पूछने खासर कि जो थार्ड वीडियो आने वाला आपका ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है उस वीडियो का बिलकुल नहीं छोड़ेंगे क्योंकि उस वीडियो में उन बड़े-बड़े को लेकि आने वाले हैं जो कि अनुपात का तेड़ा मेड़ा कोशन बना जाता है लेकिन उसको भी हम इसी प्रकार से कम से कम कोश्टने में हमनों स्वाल्व करने सीखेंगे तब तक के लिए पढ़ते रहे हैं जैहिंद